तो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं कि Kotlin में function होता क्या है। तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना इंटेलिजे आइडिया खोल लेते हैं। फिर अभी सबसे पहले हम अपना नोट्स जो बना है उसको खोल के ओपन करके देखते हैं ये function होता क्या है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है a function is a block of code that perform a specific task. ये function होता क्या है? तो function एक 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 सेम तरह का लॉजिक वाला लिखा हुआ कोड होता है जिस जो कि एक ही तरह का काम करता है। और यहाँ पे लिखा function are also known as method और सब रूटीन। functions को हम मेथड और सब रूटीन का नाम से भी जानते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि function is to break program into different sub modules. इसको यहाँ पे मतलब कि हो, इसका मतलब ये होता है कि हम function के हेल्प से प्रोग्राम को डिवाइड करते हैं अलग अलग तरह का कोड के लिए, अलग अलग तरह का हम functions को बनाते हैं। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है it make reusability of code and make program more meaningful meaningable. इसका मतलब होता है कि <coughs> कोड अगर हम function बनाएंगे तो वो कोड को मैनेज करना आसान हो जाएगा और उसको समझना भी इजी हो जाएगा। और a function runs only when it is called. जब हम function को यूज करना चाहते हैं तभी वो function रन होता है। तो ये छोटा सा इंट्रो होता है कि function होता क्या है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है कि कितना तरह का function होता है Kotlin में। तो Kotlin में कुछ दो तरह का function होता है। पहला function होता है स्टैंडर्ड लाइब्रेरी function और दूसरा function होता है यूजर डिफाइंड function. तो ये दो तरह का function होता है Kotlin में। फिर यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है कि स्टैंडर्ड लाइब्रेरी function क्या होता है, फिर कुछ एग्जांपल दिया हुआ है यहाँ पे कि स्टैंडर्ड लाइब्रेरी function का एग्जांपल, फिर यहाँ पे दिया हुआ है कि यूजर डिफाइंड function क्या होता है, फिर उसका एग्जांपल दिया हुआ है, फिर यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। तो इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, पीडीएफ का डाउनलोड कर लेना। और अभी हम एक्सप्लेन करके समझते हैं कि ये function होता क्या है। तो सबसे पहले हम मेन function बनाते हैं। तो सबसे पहले ये जो function है इसको हम बहुत टाइम से यूज करें। जैसे कि ये जो हमारा function अभी हम यहाँ पे लिखेंगे मेन और यहाँ पे टाइप कर देंगे तो ये हमारा एक ऑलरेडी एक function बना हुआ है, तो इसको हम ऑलरेडी यूज करें। बट अभी हम समझेंगे कि ये function होता क्या है। तो ये function क्या होता है, ये जो मेन function, ये function क्या है। तो ये जो मेन function है ये वो सबसे मेन function है Kotlin में जिसका हेल्प से हम कोई भी रन कर सकते हैं प्रोग्राम को। तो यहाँ पे हमारे पास दिया हुआ है कि दो तरह का function होता है, एक स्टैंडर्ड होता है और ये एक जो होता है हमारे पास होता है यूजर डिफाइंड function होता है। तो ये स्टैंडर्ड function क्या होता है, तो जैसे कि हम यहाँ पे यूज करते हैं प्रिंट एलन, तो जो प्रिंट एलन है ये भी हमारा function है। <coughs> हमें कैसे पता कि यह function है? हमें ऐसे पता क्योंकि अगर हमारे पास कुछ भी लिखा हुआ है, जैसे कि एक हम यहाँ पे लिख देते हैं ऐड, और वहां पे हमारे ये दो ये हमारा अगर पैरेंथेसिस दिया हुआ है, किसी भी नाम के बाद में हमारे पास अगर वहां पे पैरेंथेसिस दिया हुआ है तो इसका मतलब होता है कि वो एक function है।
<coughs> यहाँ पे भी हमारे पास एक प्रिंट एलन लिखा हुआ है और उसके बाद ये एक पैरेंथेसिस दिया हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि एक function है। तो ये प्रिंट एलन function क्या करता है, ये अगर हम इसके अंदर हम कुछ भी लिख देंगे, जैसे कि हम यहाँ पे लिख देंगे Hello वर्ल्ड, अगर हम ये प्रिंट एलन function के अंदर हम लिख देंगे Hello वर्ल्ड और उसके बाद यहाँ पे हम राइट क्लिक करके यहाँ से हम इसको रन कर देंगे, तो ये हमारा क्या करेगा कि Hello वर्ल्ड को डिस्प्ले में प्रिंट करा देगा। तो ये क्या करा, ये जो हमारा Hello प्रिंट एलन ये जो function है ये कर ये रहा है कि ये हमारा Hello वर्ल्ड को प्रिंट करा दे रहा है। तो इसी तरह का बहुत और सारा का function होता है, जैसे कि ये हमारा मेन function, ये हमारा प्रिंट एलन function है। तो इस तरह का जो function होता है ये होता है हमारा स्टैंडर्ड function. स्टैंडर्ड function क्या होता है, वो function जो कि हमारा बिल्ट इन होता है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं स्टैंडर्ड function, स्टैंडर्ड function यहाँ पे हम लिख देते हैं। और यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है, स्टैंडर्ड function का मतलब होता है built in function. Built in function वो function जो हमारा Kotlin ऑलरेडी हमें यूज करने के लिए देता है वो होता है हमारा स्टैंडर्ड function. तो function दो तरह का होता है, एक होता है स्टैंडर्ड function, दूसरा होता है वो होता है हमारा यूजर डिफाइंड function. तो यहाँ पे हम लिख देते हैं user defined user defined function. तो ये दो तरह का function होता है, एक होता है स्टैंडर्ड function. स्टैंडर्ड function क्या होता है, जो कि बिल्ट इन होता है, जिसको जो हमें Kotlin देता है यूज करने के लिए। और यूजर डिफाइंड function क्या होता है, वो function जिसको हम खुद का यूज करने के लिए बनाते हैं। तो ये दो तरह का function होता है। तो यहाँ पे एक छोटा सा कोड लिखते हैं, पहले एक छोटा सा प्रोग्राम लिखते हैं जो क्या करता हो, दो नंबर को जोड़ता हो फिर उसको माइनस करके उसको मल्टीप्लाई करता हो। उसका हेल्प से हम समझेंगे कि ये function होता क्या है। तो सबसे पहले एक हम वेरिएबल बना लेते हैं जिसका वैल्यू हम स्टोर करते हैं टेन। उसके बाद एक और वेरिएबल बना दें जिसका वैल्यू होगा ट्वेंटी। उसके बाद एक और वेरिएबल बना देंगे जो कि होगा सी, और वो क्या करता हो, वो करता हो ए प्लस बी को पहले वो जोड़ देता हो, फिर वो क्या करता हो कि ए प्लस बी को जोड़ने के बाद वो ए माइनस बी का वैल्यू करता हो। सबसे पहले क्या करता हूँ, वो ए प्लस बी को जोड़ता हूँ, फिर ए माइनस बी करता हूँ, मतलब पहले ए प्लस बी को जोड़ता हूँ फिर ए माइनस बी करता हूँ, पहले जोड़ता हूँ फिर घटाता हूँ, फिर उसके बाद वो मल्टीप्लाई कर देता हूँ। और उसके बाद वो क्या करता हूँ कि वो सिंपली प्रिंट कर देता हूँ उस वैल्यू को। तो सबसे पहले हम एक प्रोग्राम लिखे जिसमें कुछ वेरिएबल है, पहला दो वेरिएबल है जिसमें हम कुछ वैल्यू स्टोर करके रखें, फिर हमारे पास एक और वेरिएबल है जिसमें छोटा सा कोड लिखे। क्या करता हूँ, पहले जोड़ता हूँ फिर उसको घटाता हूँ, फिर जो जो जोड़ने के बाद वैल्यू आता हो, जो घटाने के बाद वैल्यू आता हो उसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो ये कोड लिखने के बाद हम इसको जैसे ही रन करेंगे तो ये हमारा प्रिंट कर देगा ये इसका वैल्यू को। तो यहाँ पे ये माइनस थ्री हंड्रेड को प्रिंट करा है। तो यहाँ पे <coughs> माइनस थ्री हंड्रेड कैसे प्रिंट हुआ? यहाँ पे माइनस थ्री हंड्रेड ऐसे प्रिंट हुआ कि सबसे पहले क्या किया कि वो टेन को और ट्वेंटी को वो सबसे पहले जोड़ दिया, <coughs> टेन और ट्वेंटी को जोड़ दिया। फिर क्या करता है कि वो टेन से ट्वेंटी को घटा देता हो और उसके बाद उसका वैल्यू को प्रिंट करता हो। तो यहाँ पे टेन और ट्वेंटी को जोड़ देगा तो यहाँ पे ये हो जाएगा मेरा थर्टी, और उसके बाद करता ये हो कि वो उसके बाद टेन और टेन में से ट्वेंटी को घटा देता हो तो यहाँ पे मेरा माइनस टेन आता हो और उसके बाद मल्टीप्लाई करता हूँ तो थर्टी इंटू माइनस टेन कितना होता है, वो होता है मेरा माइनस थ्री हंड्रेड। तो यही प्रोग्राम हमारा कर रहा है कि सबसे पहले एक नंबर को ले रहा है, पहले जोड़ रहा है, फिर उसको घटा रहा है, फिर उसके बाद उसको मल्टीप्लाई कर रहा है। तो इसी ये जो हमारा लॉजिक है, ये जो हम कोड लिखे, हम चाहते हैं कि इसको हम और यूज़ करें, तो हम और भी इस तरह क्या करेंगे कि सिंपली कोड को कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे हम एक वेरिएबल बनाए, जैसे बी वन हो गया, यहाँ पे हो जाएगा हमारा सी वन, फिर ए वन बी वन, इस तरह करके हम सब वेरिएबल का यहाँ पे हम नाम चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे हम सबका नाम हम एक बार चेंज कर देते हैं और यहाँ पे हम एक और वेरिएबल बना लेते हैं, जैसे कि var a one equals to यहाँ पे हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं हंड्रेड। तो ये हमारा एक वेरिएबल बन चुका है। उसके बाद हम इसको यहाँ पे इस तरह यहाँ से हम इसको रन करेंगे तो ये क्या करेगा कि ये दोनों वेरिएबल का वैल्यू को लेकर के यहाँ पे जोड़ के घटा के उसको मल्टीप्लाई कर देगा, तो इसका वैल्यू को ये हमारा यहाँ पे प्रिंट कर देगा। तो इसका वैल्यू को ये हमारा यहाँ पे प्रिंट कर दे रहा है। तो अगर हमको यही सेम लॉजिक को यूज करना है कि हमको दो को पहले जोड़ना है, फिर उसको माइनस करना है, फिर मल्टीप्लाई करना है, तो अगर हमको इस तरह दस प्रोग्राम लिखना पड़ गया तो हमको इतना सारा दस बार लिखना पड़ जाएगा। तो इसको हम कैसे कम कोड में यूज करें, तो हम यूज करें function को। तो यहाँ पे function का भी यहाँ पे डिफाइन में यही लिखा हुआ था कि a function is a code block of code that perform a specific task. तो इसका मतलब क्या होता है, function हमारा एक सेम तरह का कोड होता है, एक ही तरह का कोड होता है जिसमें एक ही तरह का लॉजिक लिखा हुआ होता है जो एक ही तरह का काम करता है। तो यहाँ पे हमको सेम लॉजिक को यूज करने के लिए इतना सारा कोड लिखना, अगर हमको यहाँ पे दस या बारह इस तरह का कोड लिखना पड़ गया तो हमको बहुत सारा यहाँ पे हमको कोड लिखना पड़ जाएगा। तो हम इतना टाइम वेस्ट ना करें तो हम यूज करते हैं function को। तो function हम कैसे बनाते हैं, function बनाने के लिए सबसे पहले हमको यहाँ पे फन लिखना पड़ता है। फन एक कीवर्ड होता है, फन लिख देंगे और उसके बाद हमको उसका नाम लिखना पड़ता है। तो हम यहाँ पे क्या करें, हम यहाँ पे दो नंबर को जोड़ के मल्टीप्लाई करें तो हम उसका नाम लिख देंगे, जैसे यहाँ पे लिख देंगे हम ऐड, फिर हम यहाँ पे लिख देंगे ऐड टू, फिर यहाँ पे हम लिख देंगे नंबर्स। तो हम क्या करें, function का नाम हम यहाँ पे डिक्लेयर करें। तो हम क्या कर रहे हैं, function लिखिए, फिर function का नाम यहाँ पे हम कुछ भी नाम लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड टू नंबर, यहाँ पे हम कुछ भी नाम लिख सकते हैं। उसके बाद क्या करेंगे कि ये जो कर रहा है ये हमारा दो वेरिएबल को जोड़ रहा है फिर माइनस कर रहा है।
<coughs> इसका मतलब वो दो नंबर ले रहा है, दो वैल्यू ले रहा है, तो हमको यहाँ पे देना पड़ेगा। तो जैसे कि उसका हमको बताना पड़ेगा कि ये दो वैल्यू ले रहा है, तो हमको इसको यहाँ पे दो वैल्यू देना पड़ेगा। तो क्या करें, ये दो हमारा इंटीजर टेन इंटीजर है, ट्वेंटी इंटीजर है, तो ये हमारा एक इंटीजर वैल्यू ले रहा है, तो हमको यहाँ पे दो यहाँ पे वेरिएबल बनाना पड़ेगा जो कि क्या करता हो, दो इंटीजर वैल्यू लेता हो। तो सबसे पहले उसका हम नाम लिखेंगे, फिर यहाँ पे हम कोलन देंगे, फिर यहाँ पे हम ये लिख देंगे इंट। इंट हम क्यों लिख रहे हैं, हम इंट यहाँ पे इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि वो हमारा एक इंटीजर वैल्यू ले रहा है। ये जो वेरिएबल है ये हमारा एक इंटीजर है। <coughs> उसी तरह से हम दो, दूसरा वेरिएबल वो भी हमारा एक वैल्यू ले रहा है जो कि एक इंटीजर है। तो यहाँ पे हम x लेके तो उसका नाम y टाइप कर देंगे, फिर कोलन देंगे, फिर यहाँ पे हम इंट लिख देंगे। तो हम यहाँ पे क्या करें, एक वेरिएबल बना, एक हम function बना जिसका हम यहाँ पे नाम टाइप कर दिए और यहाँ पे हम बता रहे कि वो दो इंटीजर ले रहा है, ठीक है। तो जब हमारा function ये क्या करा कि दो इंटीजर ले रहा है, उसके बाद जब यहाँ पे इसको रन करेंगे तो ये हमारा ओवरऑल जो भी माइनस थ्री हंड्रेड वैल्यू प्रिंट करा, तो माइनस थ्री हंड्रेड एक हमारा इंटीजर, मतलब कि ये जो दो इंटीजर नंबर को जोड़ रहा है तो बदले में एक इंटीजर नंबर दे भी तो रहा है, तो मतलब कुछ रिटर्न कर रहा है। रिटर्न का मतलब होता है कुछ देना। तो दो नंबर को जोड़ रहा है, दो नंबर को लेके यूज कर रहा है, तो बदले में एक इंटीजर नंबर भी दे रहा है। तो सेम हम यहाँ पे लिखेंगे दो नंबर ये हमारा ले रहा है तो बदले में कुछ लौटाएगा भी, तो एक वैल्यू लौटाएगा भी, तो ये हमारा एक इंटीजर लौटाएगा। तो सिंपली हम यहाँ पे कोलन देकर के यहाँ पे हम इंट लिख देंगे। तो हम क्या किया कि एक हम function बनाए जिसका नाम ऐड टू नंबर्स हो, वो दो नंबर लेता हो, <coughs> जैसे दो नंबर लेता हो तो उसके बीच में एक यहाँ पे कॉमा दे देंगे कि हमको पता चले कि वो दो नंबर लेता है। फिर ब्रैकेट क्लोज करके यहाँ पे हम बता देंगे कि वो एक इंटीजर लौटा रहा है। फिर यहाँ पे हम ये कर्ली ब्रैकेट देंगे, फिर यहाँ पे इंटर कर देंगे। तो ये हमारा एक function बन चुका है। तो क्या कर रहा है, दो नंबर ले रहा है, फिर उसको एक इंटीजर लौटा रहा है। तो यहाँ पे लौटा रहा है तो मतलब रिटर्न कर रहा है, लौटाना का मतलब होता है रिटर्न करना। तो हम यहाँ पे हम सिंपली यहाँ पे लिख देंगे रिटर्न, और उसके बाद यही सेम कोड को हम यहाँ पे लिख देंगे। क्या कर रहा है, सबसे पहले वो जोड़ रहा है, तो x प्लस वाई यहाँ पे कर देंगे, x प्लस वाई यहाँ पे लिख देंगे क्योंकि सबसे पहले जोड़ रहा है। फिर वो क्या कर रहा है, फिर वो माइनस कर रहा है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे x माइनस वाई जोड़ रहा है, फिर उसको माइनस कर रहा है, फिर उसके बाद वैल्यू को वहां पे मल्टीप्लाई कर दे रहा है। तो हम यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन दे देंगे। तो क्या करें, हम कोड लिख कि पहले वो जोड़ेगा, फिर उसको घटाएगा, फिर दोनों का वैल्यू को वो प्रिंट कर देगा। तो हम यहाँ पे कॉल कर दिए और अब यहाँ पे हम उसका वैल्यू को रिटर्न कर दिए। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये हमारा नोट्स में यहाँ पे लिखा हुआ है लास्ट में कि a function run only runs when it is called. हम function कब हम उसको रन करेंगे, कब हम यूज करेंगे, जब हम उसको यहाँ पे कॉल करेंगे। तो कॉल करने का मतलब क्या होता है, उसको यूज करना। तो हम उसको यहाँ पे यूज कैसे करेंगे, सिंपली ये इस वेरिएबल है, इसका ये function, इस function का हम यहाँ पे नाम लिख देंगे। तो यहाँ पे हमारे लिखा हुआ है ऐड टू नंबर्स, तो यहाँ पे ऐड टू नंबर्स यहाँ पे लिख देंगे और ऐड टू नंबर्स लिखेंगे तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जैसे यहाँ पे रेड कलर का भी एरर दिखा रहा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमको लिखना नो वैल्यू पास, तो हमको यहाँ पे कुछ वैल्यू देना है। जैसे ये जो हमारा दो वेरिएबल को जोड़ रहा था, तो मतलब कि हम यहाँ पे दो वैल्यू दिए थे वेरिएबल का फॉर्म में। तो यहाँ पे भी जो function है ये भी दो चीज ले रहा है, दो इंटीजर वैल्यू ले रहा है, उसके बाद यहाँ पे प्लस कर रहा है, फिर माइनस कर रहा है, फिर उसके बाद ये यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहा है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम दो वैल्यू दे देंगे। तो जैसे हम यहाँ पे 10 और 20 लिए थे, तो यहाँ पे भी हम इसको 10 और 20 दे देते, इसको भी कमेंट आउट किया हुआ, यहाँ पे कमेंट किया हुआ तो ये रन नहीं होगा, बट ये इसमें हम 10 और 20 देंगे। <coughs> तो जब यहाँ पे हम 10 और 20 दे रहे हैं तो ये माइनस थ्री हंड्रेड प्रिंट कर रहा था। तो यहाँ पे भी हम पहले 10 लिख देंगे, फिर कॉमा देंगे, फिर यहाँ पे हम 20 लिख देंगे। तो जैसे हम यहाँ पे 10 कॉमा और 20 लिखे तो यहाँ पे ये हमारा x और ये हमारा y आ रहा है, जो कि लाइट में नहीं है, जो हमारा थोड़ा थोड़ा शेडेड लग रहा है। क्यों? क्योंकि ये हमारा इंटेलिजेंट आइडिया दे रहा है, इसको हम लिख नहीं रहे। अगर हम इसको यहाँ से हम हटा देंगे तो ये हमारा x और y दोनों हट जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे 10 देंगे तो ये हमारा x आ जाएगा, कॉमा देके यहाँ पे हम 20 देंगे तो ये हमारा y आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे हम इसका नाम x दिए हैं और इसका नाम हम यहाँ पे y दिए। तो यहाँ पे जो हम 10 दे रहे हैं, 10 का जो वैल्यू हो ये हमारे यहाँ पे x में चल जा रहा है, ये जो हम 20 दे रहे हैं, ये जो 20 यहाँ पे जाके ये मेरा y बन जा रहा है, उसके बाद ये प्लस माइनस हो रहा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ से हम इसको रन कर देंगे। तो, तो यहाँ पे देखो ये हमारा कुछ भी प्रिंट नहीं कर रहा है। <coughs> यहाँ पे कुछ क्यों नहीं प्रिंट करा, क्योंकि जैसे कि हम ये जो प्रोग्राम लिखे थे, पहला एक वेरिएबल दो वेरिएबल ले रहा है, उसका तीसरा वेरिएबल में इसको हम कोड लिखे, फिर चौथा लाइन में उसको हम उस वेरिएबल को प्रिंट करा दिए जिस वेरिएबल में जो हमारा कोड लिखा हुआ था। तो यहाँ पे हम क्या किए कि यहाँ पे हम इन वैल्यू तो ले तो लिए, फिर यहाँ पे हम रिटर्न तो करा दिए, बट यहाँ पे हम प्रिंट नहीं करवा रहे हैं। यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे कॉल करें तो हमको इसको यहाँ पे प्रिंट करवाना पड़ेगा, तब नहीं प्रिंट करेगा। हमको किसी भी चीज को डिस्प्ले कराना है तो हमको प्रिंट लिखना पड़ता है। तो सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे प्रिंट एल एन, उस प्रिंट एल एन के अंदर ये हम कोड लिखेंगे। तो हम क्या किए, सबसे पहले हम प्रिंट एल एन लिखे, ये प्रिंट एल एन का ये ब्रैकेट है, ये पहला और आखिरी ब्रैकेट, उसके अंदर हम लिख देंगे ऐड टू नंबर्स और उसका ब्रैकेट दे करके जो भी वैल्यू हमको देना वो हम दे देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे रन करेंगे, प्रिंट एल एन लिखने के बाद हम रन करेंगे तो ये मेरा माइनस थ्री हंड्रेड को प्रिंट करा देगा। तो यहाँ पे ये हमारा माइनस थ्री हंड्रेड को प्रिंट करा दिया। तो यहाँ पे माइनस थ्री हंड्रेड क्यों प्रिंट करा है, क्योंकि यहाँ पे हम प्रिंट एल एन लिखे, फिर यहाँ पे function को हम कॉल किए, कॉल किए मतलब उस function को हम प्रिंट एल एन में बुलाए, फिर वहाँ पे उसका हम कुछ वैल्यू दे दिए। तो यही होता है हमारा function को कैसे बनाते हैं और कैसे हम उसमें प्रिंट कराते हैं। तो यहाँ पे देखो ये जो है इसमें जो यहाँ पे हमारा लिखा हुआ है ऐड टू नंबर, उसके अंदर हम जो वैल्यू दे रहे हैं उसको हम बोलेंगे यहाँ पे सिंपली आर्ग्यूमेंट। तो यहाँ पे, यहाँ पे सिंपली हम इसको आर्ग्यूमेंट बोलेंगे और ये जो वैल्यू यहाँ पे आ रहा है, जैसे यहाँ पे टेन और ट्वेंटी है, यहाँ पे जाके ये एक्स बनेगा, ये हमारा वाई बनेगा, तो यहाँ तब भी तो वो टेन और ट्वेंटी ही रहेगा ना, तो उसको हम बोलेंगे Parameters. इसको हम यहाँ पे सिंपली Parameters बोलेंगे। तो यहाँ पे हम इसको आर्ग्यूमेंट बोलेंगे, यहाँ पे हम इसको Parameters बोलेंगे। क्यों? क्योंकि देखो ये जो हमारा जो पैरा जो हमारा आर्ग्यूमेंट होता है, आर्ग्यूमेंट होता है जिसका वैल्यू कभी चेंज नहीं होता, जो कि हमेशा कांस्टेंट होता है। तो ये हमारा कांस्टेंट कैसे, ये जो हमारा टेन है, जो हम वैल्यू यहाँ पे हम देना चाहते हैं function को, ये जो हमारा टेन वैल्यू है, यहाँ पे हमारा एक ट्वेंटी वैल्यू है, तो ये टेन और ट्वेंटी एक कांस्टेंट होता है। टेन का वैल्यू ये नहीं होता कि टेन का वैल्यू टेन ही होगा। जब भी हम कभी टेन बोलेंगे तो टेन का वैल्यू टेन होगा, ट्वेंटी बोलेंगे तो ट्वेंटी का वैल्यू ट्वेंटी ही होगा। यहाँ पे अगर हम यहाँ पे हंड्रेड दे देते हैं तो हंड्रेड का वैल्यू हंड्रेड ही होगा, वो कभी चेंज नहीं होगा। तो यही इसीलिए जो वैल्यू का कभी वैल्यू चेंज ना हो उसको हम कांस्टेंट बोलते हैं। <coughs> तो ये जो होता है ये हमारा कभी वैल्यू बदलता नहीं है। तो जैसे ये है, इसको हम Parameters क्यों देंगे, क्योंकि ये इसका वैल्यू बदलते रहता है। ये हमारा होता है वेरिएबल। तो वेरिएबल क्या होता है, जिसका वैल्यू बदलते रहता है। यहाँ पे टेन और ट्वेंटी दे रहे हैं, टेन का वैल्यू कभी नहीं बदलेगा, ट्वेंटी का वैल्यू नहीं बदलेगा। बट यहाँ पे अगर हम हंड्रेड देंगे तो ये तो मेरा हंड्रेड ही हो जाएगा, ये तो मेरा कांस्टेंट है हंड्रेड है। बट ये जब यहाँ पे जाएगा तो ये अभी मेरा हंड्रेड हो गया। अभी यहाँ पे अगर हम वैल्यू चेंज कर देंगे तो यहाँ पे मेरा टेन बन के जाएगा, फिर उसका ये हंड्रेड बन के जाएगा। तो इसका तो वैल्यू बार बार चेंज होते जा रहा है क्योंकि ये एक वेरिएबल है, तो इसका वैल्यू चेंज होगा। और यहाँ पे जो हम वैल्यू देंगे, यहाँ पे वैल्यू उसका वैल्यू बदल जाए, बट वो टेन है तो टेन ही रहेगा, हंड्रेड है तो हंड्रेड आएगा। बट अगर हम यहाँ पे टेन देंगे तो ये हमारा यहाँ पे टेन बनेगा, और अगर हम यहाँ पे हंड्रेड देंगे तो ये यहाँ पे आके मेरा हंड्रेड बनेगा। तो यही होता है हमारा Parameters और आर्ग्यूमेंट। जो Parameters होता है इसको हम यूजर डिफाइंड function में हम देते हैं, यूजर डिफाइंड यहाँ पे हम लिख देते हैं। और ये जो होता है कांस्टेंट, ये जो हमारा होता है आर्ग्यूमेंट, ये होता है हमारा स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड function में इसको हम यूज करते हैं। तो ये देखो जो वैल्यू अगर हम स्टैंडर्ड function मतलब कि इसको हम मेन function में ही यूज करते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, जो अगर हम मेन function में इसको यूज करेंगे तो इसका मतलब हम उसको मेन function में कॉल करेंगे। तो अगर हम कोई भी आ, function को अगर हम उसको मेन function में यूज करें और उसमें कुछ वैल्यू दे रहे हैं तो वो हो, हो जाएगा हमारा आर्ग्यूमेंट। और अगर कोई भी वैल्यू हम दे रहे हैं यूजर डिफाइंड function को जिसको हम खुद बनाए उसको हम बोलेंगे Parameter. Parameter मतलब वो वैल्यू जिसको हम यूज करते हैं ये खुद से बनाया हुआ वेरिएबल function है, और आर्ग्यूमेंट वो होता है जिसको हम यूज करते हैं जो होता है हमारा मेन function के अंदर। तो यही होता है हमारा function कैसे बनाते हैं, और यूजर डिफाइंड function क्या होता है, स्टैंडर्ड function क्या होता है, ये देख चुके हैं। बट यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक और function बनाते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करें, function तो बना रहे हैं <coughs> बट हम क्या करें कि उसमें हम कुछ वैल्यू को ले रहे हैं और तब हम कुछ वैल्यू दे रहे हैं। बट अगर हम function बनाना चाहते जो कि ना कुछ वैल्यू ले ना कुछ वैल्यू रिटर्न करे ना कुछ बदले में दे, तो हम वो कैसे function बनाएंगे? तो सिंपली हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा फंक, जैसे कि हम चाहते कि वो हमें ग्रीट करे, तो हम सिंपली यहाँ पे हम लिखेंगे ग्रीट, ग्रीट यहाँ पे लिख देंगे। और वो क्या करता है, वो कुछ लेता नहीं हो तो कुछ लौटाएगा भी नहीं, तो यहाँ पे हम कुछ लिखेंगे नहीं क्योंकि वो कुछ ले नहीं रहा है, और कुछ ले नहीं रहा तो कुछ लौटा भी नहीं रहा, तो सिंपली यहाँ पे ब्रैकेट देंगे, फिर यहाँ पे हम इंटर कर देंगे। तो यहाँ पे ये हमारा लिखा हुआ ग्रीट, तो यहाँ पे ये जो ग्रीट लिखा हुआ ना कुछ ले रहा है ना कुछ दे रहा है, तो प्रिंट तो करा सकता है ना। तो यहाँ पे सिंपली हम लिख देंगे प्रिंट एल एन और यहाँ पे हम लिख देंगे गुड मॉर्निंग, यहाँ पे लिख देंगे हम गुड मॉर्निंग। तो ये, ये हम function बनाए जो कि ना कुछ लेता हो ना कुछ देता हो, बस वो प्रिंट कराता हो गुड मॉर्निंग। तो हम इसको कैसे यूज करेंगे, इसको यूज करने के लिए सिंपली हमको यहाँ पे, अ, लिखना पड़ेगा, इस जो वेरिएबल का नाम ग्रीट है, ग्रीट हम यहाँ पे लिख देंगे। तो यहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा, ये जो मेन function है वहाँ पे हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा ग्रीट, ग्रीट यहाँ पे लिखना पड़ेगा। और यहाँ पे हम कुछ ले भी नहीं रहे तो यहाँ पे कुछ इसमें हम आर्ग्यूमेंट नहीं देंगे। और उसके बाद जैसे ही हम इसको रन करेंगे तो ये यहाँ पे हमारा प्रिंट कर देगा। पहले तो ये प्रिंट करेगा हमारा यहाँ पे माइनस थ्री हंड्रेड और उसके बाद ये हमारा प्रिंट कर देगा यहाँ पे <coughs> गुड मॉर्निंग को। पहले हमारा प्रिंट किया माइनस थ्री हंड्रेड और उसके बाद ये हमारा प्रिंट कर दिया गुड मॉर्निंग को। क्यों? क्योंकि ये जो function है ये function यहाँ पहले लिखा हुआ, तो ये हमारा इसका पहले रन करेगा, फिर ये जो function जो हम खुद से बनाए वो इसके बाद यहाँ पे ग्रीट लिखा हुआ था इसको बाद में यूज करेगा। तो यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ था कि जब हम उसको कॉल करेंगे तभी वो यूज होगा। तो यहाँ पे जैसे हम इसको पहले कॉल करते हैं पहले यूज हो जाए, पहले रन हो रहा है, और इसको हम बाद में कॉल करें तो ये हमारा बाद में रन हो रहा है। तो यहाँ पे कुछ ले नहीं रहा, कुछ दे नहीं रहा, बट ये प्रिंट कैसे कर दे रहा। तो यहाँ पे ये जो दो नंबर ले रहा है तो दो इंटीजर ले रहा है, तो जब ये मेरा कुछ ले रहा है तो कुछ यहाँ पे लौटा रहा है, तो जब ये मेरा दो इंटीजर ले रहा है तो ये बदले में इंटीजर लौटा रहा है, तो लौटा रहा है तो इसको हम यहाँ पे रिटर्न लिख देंगे और उसके यहाँ पे कोड लिख देंगे। तो ये इस तरह काम कर रहा है, बट ये कुछ ले नहीं रहा, कुछ लौटा भी नहीं रहा, तो ये प्रिंट कैसे गुड मॉर्निंग कर रहा है? क्योंकि अगर यहाँ पे ना हम रिटर्न वैल्यू नहीं लिखे, यहाँ पे हम डायरेक्टली प्रिंट लिख रहे हैं, तो रिटर्न अगर हम यहाँ पे कुछ लिख देते, जैसे कि यहाँ बदले में इंटीजर लौटा रहा है, अगर ये बदले में हम यहाँ पे लिख दे कि एक इंटीजर लौटा रहा है, तो क्या इंटीजर लौटा रहा है, यहाँ पे तो कुछ हम वैल्यू दिए ही नहीं, तो क्या वो रिटर्न करेगा। तो यही होता है हमारा <coughs> वो function जो कुछ लेता ना कुछ देता हो ना। यहाँ पे ये इसलिए यहाँ पे प्रिंट एलन लिख दिए, यहाँ तो कुछ ना ले रहा ना कुछ दे रहा है, तो इसलिए हम यहाँ पे सिंपली प्रिंट एलन लिखे। यहाँ पे ये रिटर्न लिखा हो क्योंकि लौटा रहा, बट यहाँ पे कुछ ले नहीं रहा तो कुछ दे भी नहीं रहा, तो इसलिए हम यहाँ पे सिंपली प्रिंट एलन लिख दिया। ये दूसरा तरह का function है। एक और तरह का function होता है, ये function हम क्या करें, कुछ ले रहे तो कुछ इसमें लौटा भी रहा है, इसमें ना ही कुछ ले रहा ना कुछ लौटा रहा, बट हम function बनाना चाहते हैं जो कि कुछ लेता तो हो बट वो लौटाता नहीं हो।
तो हम कैसे बनाएंगे, सिंपली यहाँ पे हम फन लिख देंगे और यहाँ पे लिख देंगे, लिख देंगे शो, शो नंबर्स, यहाँ पे हम सिंपल लिख देंगे। क्या करता हूँ, वो नंबर लेता तो हो, क्या कौन सा फॉर्म में लेता हो, जैसे कि वो एक नंबर लेता हो जो कि एक इंटीजर हो और वो क्या करता हो, कुछ लौटाता नहीं हो। तो अगर वो कुछ लौटाता नहीं है तो हमको यहाँ पे कुछ लिखना नहीं पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं लिखना पड़ेगा। सिंपली यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा प्रिंट एल एन और वहाँ पे जैसे इंटीजर क्यू ले रहा तो क्यू हम यहाँ पे टाइप कर देंगे। तो ये function बना है जिसका नाम शो नंबर है, वो एक इंटीजर लेता तो पर कुछ लौटाता नहीं हो। <coughs> तो इसको हम कॉल कैसे करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे शो नंबर, शो नंबर लिखेंगे और कौन सा नंबर लेता हूँ, वो जैसे कि वो हंड्रेड लेता हूँ और यहाँ पे हम हंड्रेड दे देंगे और उसके बाद हम इसको यहाँ से रन करेंगे। तो ये क्या करेगा कि ये हमारा सबसे पहले ये वाला function को रन करेगा जो कि मल्टीप्लाई करता हो, फिर ये दूसरा जो सिर्फ प्रिंट करता हो, और ये तीसरा बाद में ये इसको प्रिंट करेगा जो कि सिर्फ एक आर्ग्यूमेंट लेता हो बट वो कुछ लौटाता नहीं, बट यहाँ पे हमें हंड्रेड प्रिंट कर दिया। तो यहाँ पे हंड्रेड क्यों प्रिंट किया, वो तो कुछ ना ले, लेता पर कुछ देता नहीं, तो क्या हो गया इसका मतलब यहाँ पे ये हंड्रेड लौटा रहा है, लौटा रहा है मतलब कि यहाँ पे हम रिटर्न लिख रहे हैं, उसके बाद ये कोड कर रहे हैं, यहाँ पे प्रिंट नहीं करा, इसका मतलब रिटर्न लिख दिया मतलब कि कुछ नंबर के साथ ही चेंज करा, बट यहाँ पे तो कुछ चेंज कर नहीं रहा है, यहाँ पे सिर्फ एक इंटीजर ले रहा है और सिंपली उसको प्रिंट कर दे रहा है। तो अगर हम कुछ रिटर्न नहीं करा रहे तो उसको हम प्रिंट करा सकते, जैसे कि एक इंटीजर लिए हम, ये कुछ रिटर्न नहीं करा रहा बट इसको प्रिंट करा रहा है, हम उसको कुछ उसके साथ हम चेंज नहीं कर रहे बट उसमें हम प्रिंट तो करा सकते हैं ना। तो अगर वो function जो कुछ लेता हो बट वो कुछ रिटर्न नहीं करता हो तो उसको हम इस तरह बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये बाय डिफॉल्ट जैसे कि कुछ रिटर्न कर रहा है तो ये इंटीजर रिटर्न कर रहा है, कुछ नहीं लौटा रहा है। <coughs> यहाँ पे इंटीजर ले रहा मतलब कुछ यहाँ पे इंटीजर लौटा है, यहाँ पे कुछ नहीं लौट, लौटा रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे कुछ तो होगा। जैसे कि ये बाय डिफॉल्ट यहाँ पे हमारा यूनिट होता है, अगर हम यहाँ पे यूनिट टाइप कर देंगे तो इसका मतलब भी वही होगा जो कि कुछ नहीं लौटा रहा है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे यूज हम कर चुके हैं function को, तो यहाँ पे सब लाइट में, बट ये हमारा लाइट में नहीं है, यूनिट लाइट में नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर हम यहाँ पे कर्सर लाएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है रिडंडेंट यूनिट return type, इसका मतलब क्या हुआ, यूनिट का मतलब होता है वो कुछ function लौटा नहीं रहा है। तो अगर मेरा कोई function कुछ नहीं लौटा रहा है तो उसमें सिंपली आपको यहाँ पे यूनिट लिखना पड़ेगा। बट अगर हम यहाँ पे यूनिट लिख देंगे और उसके बाद रन करेंगे तब भी ये मेरा हंड्रेड ही प्रिंट करेगा। तो ये मेरा हंड्रेड ही प्रिंट करा है। बट अगर यहाँ से इस यूनिट को हम हटा भी दे, यूनिट नहीं लिखे और उसके बाद हम इसको यहाँ पे रन करेंगे तब भी ये हमारा यहाँ पे हंड्रेड ही प्रिंट करा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मेरा function कुछ लौटा नहीं रहा है तो वहाँ पे यूनिट होगा और यूनिट नहीं लिखेंगे तब भी चलेगा, यूनिट लिखना जरूरी नहीं होता है। तो यही होता है function. तो हम देख चुके हैं कि function क्या होता है। function दो तरह का होता है, एक होता है यूजर डिफाइंड function जो हम खुद से बनाते हैं, और दूसरा होता है स्टैंडर्ड function जो कि हमें Kotlin देता है यूज करने के लिए। फिर function में हम कुछ बना सकते हैं, उसको हम वैल्यू देंगे तो उसको हम बोलते हैं पैरामीटर, और अगर हम यहाँ पे मेन function में उसको कॉल करेंगे और वहाँ वैल्यू देंगे तो उसको हम बोलते हैं आर्ग्यूमेंट। फिर function बनाएंगे जो कि कुछ लेता हो तो कुछ रिटर्न भी करता हो। फिर एक function हम बना के देखो जो ना ही कुछ लेता हो ना ही कुछ रिटर्न करता हो, सिंपली बस प्रिंट करता हूँ। और यहाँ पे एक और function बनाया जो कि क्या करता हो कि वो एक आर्ग्यूमेंट एक पैरामीटर लेता तो बट वो कुछ रिटर्न ना करता हो। तो हम तीन अलग अलग तरह का function देख चुके हैं, function क्या होता है वो हम समझ चुके हैं। और यहाँ पे ये नोट्स भी हमारे यहाँ पे कुछ कुछ वही लिखा हुआ है कि कितना तरह का function होता है, स्टैंडर्ड function क्या होता है, फिर से यहाँ पे यूजर डिफाइंड function क्या होता है, फिर function का पैरामीटर क्या होता है, फिर कॉल कैसे करते हैं, यहाँ पे कुछ रिटर्न वैल्यू क्या होता है, फिर यहाँ पे यही होता है। तो ये यही हम समझ चुके कि function होता क्या Kotlin में। इसका Source code का डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, डाउनलोड कर लेना। ये जो कोड लिखे इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, और ये जो पीडीएफ था PDF नोट्स उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, डाउनलोड कर लेना। और so thanks for watching my video.